दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को L&T Ltd के साथ में टोटल में 14 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Torrent Pharma Limited. Torrent Pharma का जो शेयर प्राइस है वो 2528 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 22 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में 22 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Vaibhav global limited. Vaibhav global का जो शेयर प्राइस है वो 480 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है TCI limited. TCI limited का जो शेयर प्राइस है वो 958 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.50 रुपीस का, यानी कि आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में ढाई रुपए, दो रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो जस्ट इसके अगले दिन यानी कि टेंथ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है H I L limited. H I L का जो शेयर प्राइस है वो two thousand seven hundred and seventy eight rupees के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 15 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में 15 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है engineers India limited. Engineers India का जो शेयर प्राइस है वो 260 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में 2 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की सर जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Goodyear India limited. Goodyear India का जो शेयर प्राइस है वो 1428 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 26 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में 26 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है यानी कि ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है India motor parts limited. India motor parts का जो शेयर प्राइस है वो 1090 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 9 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में 9 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है clean science and tech limited. Clean science and technologies का जो शेयर प्राइस है वो 1460 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Quest Corp limited. Quest Corp का जो शेयर प्राइस है वो 494 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में चार रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Adani hotels and resorts India limited. Adani hotels and resorts का जो शेयर प्राइस है वो 156 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus एंड डिविडेंड दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करी हैं। Bonus अनाउंस किया गया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट सिंपल सीधी भाषा में आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड साथ ही साथ में जो डिविडेंड अनाउंस किया गया है वो टू रुपीस का किया है। आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड पहले आपको डिविडेंड दिया जाएगा, उसके बाद में आपको stock bonus दिया जाएगा। Bonus एंड डिविडेंड दोनों को ही देने की एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनएमडीसी लिमिटेड। एनएमडीसी का जो शेयर प्राइस है वो 224 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब 14 फरवरी के दिन जरूर से एनएमडीसी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अगर कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ रिपोर्ट करी और साथ ही साथ में अपनी डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली एक एवरेज या फिर एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया तो डेफिनेटली एनएमडीसी के शेयर के अंदर में आप लोगों को एक काफी ज्यादा अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो जरूर से एनएमडीसी को नजरों के अंदर में बना के रखिएगा। 14 फरवरी के दिन जरूर से कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बनाइएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Refex industries limited. Refex industries का जो शेयर प्राइस है वो 720 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड आप में से मेजॉरिटी लोगों को ऑलरेडी पता होगा कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा।
काफी ज्यादा इन्वेस्टर्स ये पूछ रहे थे एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या है, क्या कंपनी ने अनाउंस कर दी है। तो आपको बता देता हूं, कंपनी की तरफ से अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है। एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी तक अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है okay play India limited. Okay play India का जो शेयर प्राइस है वो 167 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। तो जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है L and T limited. L and T limited का जो शेयर प्राइस है वो 3380 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड L&T Ltd की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली प्रभुदास लीलाधर करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड प्रभुदास लीलाधर ने जो है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 4071 रुपीस का दिया है। तो लगभग 3380 रुपीस से लेकर के 4071 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के अंदर में। आप लोगों को जरूर से L&T Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए। आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, बेसिक सी बात है, L&T group की one of the flagship company है, साथ ही साथ में काफी जानी मानी, काफी दिग्गज कंपनी है एंड ब्लू चिप स्टॉक्स के अंदर में इस कंपनी के शेयर की गिनती करी जाती है। आपको डेफिनेटली L&T के शेयर को अपने वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए। अभी काफी ज्यादा अच्छे, काफी ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर में मिल रहा है। अगर अभी आप इसे परचेस करते हैं तो लॉन्ग टर्म के अंदर में डेफिनेटली आपको काफी अच्छे टारगेट्स मिल जाएंगे एंड ये 4071 रुपीस का टारगेट भी लॉन्ग टर्म के अंदर में आपको काफी इजीली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से आपने L&T Ltd के शेयर को मिस नहीं करना है, आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी पर्टिकुलर एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 14 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.